ओके, हेलो चैटर्स, माई नेम इस रोईत और यूर वाचिंग रस्सल चैटर्स तो गैस, सर्वाइवर सिरीज के पेपर उससे पहले है, डवल डूबली के दोनो शोज यानि के राउ और स्मैक डाउन लाइव एकदम जबर्दस रहे, जहां एक तरफ हमने राउ में देखा कि हमें दो बड़े सूपरस्टार यानि रोमन रेंस और ब्रॉक लेसनर की राउ में वापसी देखने को मिली और हमने देखा कि काफी सालों बाद हमें शील्ड का मैच एक बार फिट से देखने को मिला स्मैक डाउन लाइव की बात करें तो काफी अच्छा शोर आ है, जहां लास्ट में हमने देखा कि किस तरह रो रोस्टर ने आकर स्मैक डाउन लाइव पर हमला किया WWE के लास्ट पेपर वी TLC के ठीक बात जो RAW हुए थी वहां हमने देखा कि कैसे सर्प्राइस किया WWE ने हम सभी को जहां SmackDown Live के रोस्टर ने आका RAW पर अटेक किया और बुरी तरह से RAW के सुपस्टार पर लॉकर रूम में और बैक स्टेज पर हमला किया और ये बात तो हम सभी लोगों ने पहले से अंदाजा लगा लिया थे कि सर्वाइवर सिरीज से पहले कि जो SmackDown Live का अपिसोड होगा वहां पर RAW का रोस्टर आके अटेक करेगा और हुआ भी ऐसा ही किया था और वहां पर बड़ा हमें SmackDown Live दिखाए देता तो ऐसे में ऑविस सी बात यह थी कि अगर रॉब रेंट अटेक करने जा रहा है SmackDown Live पर तो रॉब रेंट को यह बड़ा दिखाना पड़ेगा लेकिन अगर ऐसे में SmackDown Live के दो बड़े सूपर स्टार रेंडी ओटेन और जौन सिना आज SmackDown Live पर होते तो फैंस उसे क्या एक्सपेक करते फैंस ही एक्सपेक करते कि रॉब के इस अटेक का वो उन पर पलट वार करें लेकिन फिर ऐसे में WWE की जो स्टोर लाइन थी यानि रॉब रेंड को SmackDown Live पर बड़ा दिखाने की आज की एपिसोड में वो फेल हो जाती और WWE एट लिस्ट आज की SmackDown Live के एपिसोड में तो बिल्कुल भी नहीं चाहती थी अब एक तरफ हम ये सोचें कि अगर रेंडी ओटन और जॉन सिना SmackDown Live में होते और तब भी रॉब रेंड आकर SmackDown Live को धूल चटा देती तो ऐसे में एक चीज जो बुरी होती ही वो ये कि फैंस की थोड़ी बहुत excitement कम हो जाती है Survivor Series के उस मैच के लिए क्योंकि फैंस को उस म SmackDown Live के टीम के वो है रेंडी ओटन और जॉन सिना तो डॉब ली सर्वाइवर सीरीज के पेपर वू के लिए माल मसाला बचा के रखना चाहती है वो चाहती है कि फैंस काफी जादा एक्साइटेड रहें इस बड़े पेपर व्यू के लिए इन दोनों सोपरस्टार के अवेल को नहीं मिले तो गाइस यह थे पूरी तरह से मेरे उपिनें जौन सिना और रेंडी ओटन के आज स्मैकडाउं लाइफ के अपिसोड में ना दिखने के तो मुझे उमीद है कि आपको वीड़ अच्छी लगी होगी तो लाइक ज़रू करना कमेंट करके बताना कि आप सर्व यू गाइस इन में नेक्त वीडियो